Hello students, this is Ritu Sharma. Welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ओपन बुक एग्ज़ाम के रिज़ल्ट के बारे में, जो कि अभी नहीं आया हुआ है काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स का, राइट। तो उससे रिलेटेड कुछ गाइडलाइंस इशू की हैं DU ने, जो कि DU की वेबसाइट पे अवेलेबल हैं। तो उसको डिटेल में देखेंगे कि अगर किसी को रिजल्ट में एब्सेंट शो किया जाता है या फिर रिजल्ट अवेटेड दिखाया जाता है किसी भी सब्जेक्ट का, तो उसको क्या क्या गाइडलाइंस फॉलो करनी है ताकि उसके रिजल्ट को करेक्ट किया जा सके। तो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please do subscribe and press the bell icon, ताकि आगे भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और इस वीडियो को आपको अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। तो फटाफट से चलते हैं DU की वेबसाइट पर। ये है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की ऑफिशियल वेबसाइट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें फर्स्ट पेज पर ही ये जो नोटिफिकेशन वाला सेक्शन है ना, इसमें जब आप जाएंगे क्या लिखा हुआ है, revised guidelines regarding the absent और result awaited case of OBE 2020। इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। ओके, डाउनलोड करने के बाद मे भी आपको इसे खोलने में थोड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि अजीब सी फाइल है ये। जब आप अपना फ़ोन सीधा रखेंगे तो ये आपको मे बी ना ठीक से दिखे, तो ठीक है, जब आप इसको रोटेट करेंगे फ़ोन को थोड़ा सा, जब आप इसको जूम आउट करोगे तो ये आपको शो हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है और ये कल आया हुआ नोटिस है। यहाँ पे लिखा हुआ है सब्जेक्ट रिवाइज्ड गाइडलाइंस, सब्जेक्ट क्या है इसका, revise guidelines regarding the absent और रिजल्ट अवेटेड। ओके, मतलब अगर किसी का रिजल्ट एब्सेंट दिखाया जाएगा या फिर रिजल्ट अवेटेड होगा तो उस केस में उन बच्चों को क्या करना है। In view of the unprecedented circumstances, मतलब जो भी अभी हालात बने हुए हैं कोविड नाइन्टीन के चलते, it is hereby notified that the issue of the absentees, मतलब कि किसी बच्चे को एब्सेंट दिखाया गया वो इशू भी अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है, और रिजल्ट अवेटेड का यानी कि अगर आपके रिजल्ट में आर है लिखा हुआ है तो OBE 2020 result will be handled by the department. और ये सारे रिजल्ट जो हैं या फिर इश्यूज जो हैं वो कौन हैंडल करेगा, जो भी आपके रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट हैं आपके कॉलेजेस के, वो हैंडल करेंगे, ठीक है। तो students are advise to note the changes as below. आपको चेंजेस किए गए, पहले भी मैंने एक प्रोसीजर बताया था कि आपको नोडल पर्सन को ईमेल करना है, फिर आगे आपका प्रोसीजर शुरू होगा, तो उसमें अभी कुछ चेंजेस किए गए हैं, उसी के बारे में ये बता रहा है, ठीक है। Procedure to be followed for the rectification या करेक्शन, आपको जो भी अपने रिजल्ट में अपनी करेक्शन या रेक्टिफिकेशन करवानी है उससे रिलेटेड है ये, ठीक है। The students whose result have not been rectified और आर शोन एब्सेंट और रिजल्ट अवेटेड, मतलब वो स्टूडेंट जिनका रिजल्ट अभी तक रेक्टिफाई किया नहीं गया है या फिर वो स्टूडेंट जिनका रिजल्ट अभी आगे आने वाला है, उन सभी के लिए ये नोटिस है, ठीक है। या फिर उनको रिजल्ट में एब्सेंट या फिर रिजल्ट अवेटेड शो किया गया है in any paper shall submit their application to the nodal person, ठीक है। तो आपको नोडल पर्सन को ये एप्लीकेशन सबमिट करनी है, वो कहाँ पे करनी है अभी हम बात करेंगे उसकी, ठीक है। अपने respective of the respective department या फिर college centre for the rectification of the same, ताकि वो आगे उस रिजॉल्व जो इशू है उसको आगे सेंड कर सके और आपका जो इशू है वो रिजॉल्व हो सके। At the specified email ID along with the copy of the email indicating the date of the submission of the scanned copy of the answer sheet, ठीक है। मतलब उस email ID पे आपको सारी डिटेल्स भेजनी है With a copy of the email, मतलब आप उस ईमेल का स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि जिस पे आपको पता चल जाए आपने किस डेट को वो आंसर सबमिट किया था। Copy of the answer script of the relevant paper send by him her after the conclusion of the OBE within the ten days. और ऐसा आपको कब करना है, आपके रिजल्ट डिक्लेयर होने के दस दिन के अंदर अंदर कर लेना, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, नोडल पर्सन की वेबसाइट पे एक ईमेल डालना है कि आपका ये ये इशू है कि आपको जो पेपर में आपको किसी सब्जेक्ट में अब्सेंट दिखाया गया है या आपका रिजल्ट अवेटेड शो हो रहा है, जो भी प्रॉब्लम है आप वहाँ पे पहले लिखोगे उसको सब्जेक्ट के अंदर में, देन उसके अंदर आपको अटैच करना है एक स्क्रीनशॉट या फिर ईमेल की कॉपी, ठीक है, कि आपने इस डेट को उस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दिया था। और वो सारे सब्जेक्ट की और अपने रोल नंबर वगैरह की इन्फो तो डालनी ही है, वो अभी देख लेते हैं क्या क्या डालना है। After received open application from the student, जैसे ही आप ये ईमेल सेंड करेंगे नोडल पर्सन को, the nodal officer of the department या college shall get the answer script evaluated in the consulted head of the department. तो उसको वो जो आपकी आंसर स्क्रिप्ट है इवैल्यूएटेड वो मिल जाएंगी। हो सकता है कैसे मिस हो गई हो, लेकिन इनके पास रिकॉर्ड होते हैं सारे। Thereafter the nodal person shall send only the marks of the students with the details like SOL roll number, subject code and paper titles, ठीक है। तो आपको सिर्फ मार्क्स ही पता चलेंगे उससे रिलेटेड, और ये सारी चीज़ें आपको ईमेल में भी लिखनी है टू द ईडीपी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको उस ईमेल में भेज देनी है to the EDP cell of the examination wing at the, इस ईमेल आईडी पे आपको वो भेजना है। Has been notified on the university website. The answer script and the other relevant paper shall be retained at the department colleges only for the record. तो जो भी आपका इशू आप इस ईमेल आईडी पे भेज सकते हैं। All the such grievances should be deposed at the department या कॉलेज, और सारे जो भी ग्रीवियंसेस हैं, इशूज़ आपके, वो रिजॉल्व किए जाएंगे। All the earlier notifications vide reference number dean exam 2021, मतलब कि इससे पहले जो भी नोटिफिकेशंस आई थी इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए वो सारी अब विड्रॉ कर ली जाती है, मतलब अब वो नहीं मानी जाएंगी क्योंकि अब ये नया नोटिफिकेशन आ गया है, तो इसी को कंसिडर किया जाएगा। ओके, तो इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप एक बार और अच्छे से पढ़ सकते हैं, और जिनका भी रिजल्ट नहीं आया उनको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, उनका रिजल्ट आ जाएगा। अगर किसी के रिजल्ट में कोई प्रॉब्लम भी होती है तो उसको भी पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ का सॉल्यूशन है यहाँ पे। आपको बस एक छोटा सा स्टेप आगे करना है और आपका रिजल्ट करेक्ट कर दिया जाएगा। ओके, और ये चीज़ ध्यान रखनी है, ये विद इन टेन डेज़ आपको कर लेना है, उससे ज़्यादा डिले नहीं करना है, अदरवाइज़ आप मिस कर दोगे अपने रिजल्ट को। ओके, तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आई होप आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आगे भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.